सबस्क्राइब हम ने सकिन त्रोड़क्स के बारे में सीड़ा सकते हैं जा कि हैं सबस्कें जाना था उड़ आपको प्रोडक्स के बारे में भी आपको बताय था कि कि हम किस किन पर कौनसे प्रोड़क्ट यूज कर सकते हैं Và साथ मैंने यह बताए कि मैं आपको सी ट्म का प्रोसेस होता है वह करके दिखाऊँगी की किное हमें सी ट्म करना होता है तो यह जो परिय 경우에는 see them make-up करने से पहले करना है अगर हम कोई भी मेंक अप कर रहे हैं फार्टी मेंगप देखेगा उसमारे सिटियम प्रोसस को करने के लिए उसको जब करेंगे इन प्रोडट्स के साथ तो रिजल्ट बहुत जादा अच्छा होगा अगर आप पालर में करें तो इस तरीके के प्रोडट्स जरूर खरीद दें अगर आप घर पे करें तो आप सिंपल नॉर्मल कोई भी product यूज़ कर सकते हैं उनका name भी मैं आपको बता दूंगी कि कौनसे परल्र में यूज़ कर सकते हैं और कौनसे product घर में यूज़ कर सकते हैं तो जैसे यह हमारा lotus का कलीजिंग मिल्क है यह अलोवेरा जल में है यह यह हमारा टोनर है जो की यह इन ड्राय स्किन के लिए ही होता है और लोटस का है रोज वोटर ही है और यह भी टोनर है यह वाव ब्रैंड के हैं इसमें सब्सक्राइब को बिल ग्लींजिंग और मिलोफ रेज आप निर्ट मिलेगा तोनर भी मिलेगा फेस वोस भी मिलेगा मिल जाएगी सब्रशन हाथ कतर सपाफें हैं इसमें ग्लींजिंगju करते हैं तो अँनल क्यु tofu कर्ते हैं बीकाम जो स्टार्ट को आध का जो हमारा पार्ट होता है Qlinjion उसमें भी हम ये यूज करते है और ये रोज उटर है टोनर के लिए Blue Haven में ये Life Line का टोनर है जो कि सबी स्किन के लिए है कैसी भी स्किन हो उसके लिए ये यूज होता है और Good Wives का टोनर है हिमाल्या का है क्लिंजिंग मिल्क, Lakme चाहिए है इस तरिके प्रोडक्ट जुरूर करीद दें और अगर आप घर पे करेश्च तो एक सिंपल आप क्लेंजिंग मिल्क ले सकते हैं किसी भी प्रैंड का और आप तोनिंग आप रोज वोटर से कर सकते हैं तोनिंग रोज वोटर से हो जाएगी और जो लाश्ट वाला है मॉस्तराइजिंग वह आप कोई भी मॉस्तराइजर ले सकते हैं जैसे पॉंट्स का निद स्टेम किस तरीके से किया जाता है और कौन सी जो स्टैप होते में जो चीज होती है ना सी चीप को करने के लिए वह ध्यान में क्या-क्या रखें तो चलिए शुरू करते हैं यह देखिए सबसे पहले हम half teaspoon के करीब cleansing milk ले लेंगे first step हमारा cleansing है और उसको करने के लिए हमें cleansing milk ही चाहिए है उसे यह होता है कि जो हमारे face का dirt होता है वो सारा remove हो जाता है अगर आपने 5 मिंट पहले भी face को wash किया है और हम cleansing milk से clean करते हैं face को तो भी आप dirt निकला हुआ देख सकते हैं आप try जरूर कीजिएगा यह देखिए यह मैं आपको डमी पे करके दिखा रही हूं कि किस तरीके से हमें करना है सबसे पहले हमें neck पे और पूरे face पे lips पे भी nose पे भी eyes पे भी हर जगह पे इस तरीके से हम cleansing milk को apply कर लेंगे यह कोई भी side effect नहीं करता है जिस तरीके से हम bleach को face पे apply नहीं कर सकते हैं आइब्रोज पे नहीं कर सकते और lips पे नहीं कर सकते आइज पे नहीं कर सकते ब्लीच को लेकिन cleansing milk हम पूरे face पे apply कर सकते हैं अच्छे से apply करने के बाद जो facial वाले step होते हैं normal step वो हम करेंगे वन बाइवन करके ऐसे face को अच्छे से rub कर देना है ज्यादा hard हमें hand नहीं use करने है और इस तरीके से eyes के नीचे eyes के उपर इस तरीके से हम हर एक part पे massage करेंगे सिरफ 2 या 3 minutes ही हमें अच्छे से इसके massage कर देनी है face की यह step थोड़ा सा अच्छे से नहीं हो रहे हैं अगर हम face पे करते हैं क्योंकि face तो हमारा सैटी होता है तो और भी effectively हमारा यह massage बनेगा झाल यह देखिए इस तरीके से हमें जो facial वाले step होते हैं facial वाले step है वह मैं आपको बहुत अच्छे से एक separate video में बता जूँगी ही मैंने बस CTM करने के लिए ही कुछ कुछ जो basic step होते हैं वह किये हैं और इस तरीके से दो या तीन मिट तक अच्छे से massage करने के बाद अगर आप face पे भी करोगे तो इस तरीके से देखिए toning आप अगर घर पे कर रहे हैं तो आप rose water से कर सकते हैं तो वह बहुत ही best process होता है लेकिन अगर आपकी sensitive skin है तो आप वह सारा कुछ avoid कर दीजिए बस आप इस तरीके के baby wipes आते हैं तो वही आप यूज कीजिए ये बाकी के skin पे आप toning कर सकते हो तोनिंग करने का तरीका बहुत ही आसान है फेस पर हमें toner को apply करना है गुलाब जल को हमें apply कर देना है apply करने के बाद इतनी ही मसाज करनी है कि जितना की वह इसके उपर observe हो जाए और उसके बाद हमें 5 मेंट तक हमें इसको छोड़ देना है कुछ नहीं करना है बस skin को relax करने के लिए हमें छोड़ देना है उसके बाद third step आता है हमारा moisturizing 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 आप कोई भी ले सकते हैं घर पे आप ले सकते हैं नेव्या soft light moisturizing cream ये बहुत effective cream है अगर आप घर पे use करे हो तो इसको आप use कर सकते हैं तो आप इसको भी ज्यादा मसाज नहीं क अधामत लगाएं जितना हम facial करते हैं cream के बहुत ही ज़्यादा रब करनी है या मसाज करनी है उतनी ही नहीं जितनी हम cream लगाते हैं उतनी ही लगानी है और अच्छे से जब तक ये observe नहीं हो जाती है ये सिरफ एक minute या half minute में ही observe हो जाती है skin पे तो ये ज़्यादा time नहीं ल करने से पहले और जब आप CTM कर लो तो कम से कम 10 minute का time जरूर दीजिए skin को rest करने के लिए यानिके आप CTM करने के बाद 10 minute तक उसको skin को छोड़ दीजिए उसके बाद ही make up कीजिए आपका make up हो थी flawless और glowing दिखेगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो please इस वीडियो को like जरूर कीजिए और साथ ही अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और bell बुटन जरूर ब्राच कीजिए ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुन सके thanks for watching मिलते हैं next वीडियो में